हेलो फ्रेंट्स आपका मेरे चैनल मॉम्स कुकिंग डायरी पे हादिक स्वागत है आज मैं आपके लिए फ्रूट कस्टड की रेसिपी लेकर आई हूँ ये दिखने में जितनी सुन्दल लग रही है खाने में उतनी ही टेस्टी है चलिए बनाना स्टार्ट करकते हैं यहां मैंने एक लिटर दूद लिया है जिसे मैंने बॉयल करने के लिए रख दिया है मैंने यहां चार बरे चमच कस्टड पौडर लिया है जो की विनिला फ्लेवर कस्टड पौडर है आप चाहे तो दूसरा फ्लेवर कस्टर पौडर भी यूज कर सकते हैं मतलब एक लिटर मिल के लिए 4 चमच कस्टर पौडर यदि आप आधा लिटर दूद का बना रहे हैं तो आप 2 चमच कस्टर पौडर यूज करें अब कस्टर पौडर को हलके गुनगुने दूद में हमें घोल लेना है ध्यान रहे दूद ज़्यादा गरम ना हो बढ़ना लम्स पर जाएंगे तो हम दूद इसी में से यूज कर लेंगे ये दूद अभी हलका गरम हुआ है तो हम इसी दूद से कस्टड पाउडर को घोल लेंगे हमने कस्टड पाउडर को घोल लिया है यह देखिए बिल्कुल लंस फ्री यह घोल चुका है अब हम इसे साइड में रख देंगे दूद में बॉयल आ चुका है इस stage पे हम इसमें sugar add करेंगे, यह 4 tablespoon sugar है, जितना custard powder उतना ही चीनी, हम सुगर डालकर इसे अच्छी तरह मिला देंगे, अब हम जो घोल का रखा हुआ custard powder था, वो इसमें mix कर देंगे, custard powder mix करने के बाद हमें इसे लगा तरह चलाते रहना है, बढ़ना custard जो है वो पेंदी से और अब यह ready हो चुका है, अब हम gas को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, हम इसे refrigerator में 1-2 घंटे के लिए रख देंगे, और तब तक fruits काट लेते हैं, यह देखिए मैंने जो घर पर मौजूद fruits थे, उन्ही में से लिया है, मैंने यहाँ बनाना प्रूटी ली है, और कुछ कटे हुए dry fruits, यहाँ मैंने टूटी-फूटी ली है, decoration के लिए, पॉम ग्रेनेट हैं यहाँ पे, कुछ अंगूर, black gifts जो था, वो मैंने काट कर रखा है, और कुछ sprinklers, आप अपने मन्चाहे fruits ले सकते हैं, और मन्चाही decoration भी कर सकते हैं, fruits को कभी भी कस्टड में मिला आखर न रखें, वरना यह पानी छोड़ देगा, और आपका जो कस्टड है, वो पतला हो जाएगा, यह देखिए कस्टड चिल्ड हो चुका है, हमें इतनी ही गार ही कस्टड चाहिए, अब हम इसे सर्फ करते हैं, इसके लिए मैंने कटे हुए, बनाना इसे चाहे वैसे डेकुरेट कीजिए, यह देखिए मैंने कुछ टूटी फूटी डाल दी है, और कुछ ड्राइट फूट्स, इसे हमेसाथ चिल्ड ही खाईए, और घर वालों के साथ एंजॉय कीजिए, यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है, मिलती हूँ मॉम्स कुकि इंग डायरी की एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए, बाई बाई